आरएलपी सुप्रीमो hanuman beniwal Kota दौरे पर हैं। बेनीवाल ने मीडिया से बातचीत में कहा कि मिर्धा परिवार के कारण नागौर पिछड़ गया। आज कोई भी मिर्धा सरनेम लगाना पसंद नहीं करता है। बेनीवाल ने sachin pilot को लेकर भी बयान दिया। उन्होंने कहा कि सचिन हमारे साथ आ जाते तो आरएलपी 125 सीटें लेकर आती। उन्होंने कांग्रेस बीजेपी की मिलीभगत का आरोप भी लगाया। बेनीवाल ने दावा किया कि इस बार आरएलपी की सरकार बनेगी। आने वाले समय में हाड़ौती के कई प्रमुख नेता आरएलपी का दामन थामेंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की गुटबाजी में sachin pilot हमारे साथ आ जाते तो 125 सीट आ जाती, लेकिन दुर्भाग्य है sachin pilot लंबी लड़ाई नहीं लड़ पाए। hanuman beniwal लड़ाई लड़ रहा है। हमारे साथ कई नेता आए और कई चले गए, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ा। मैं अभी भी लड़ाई लड़ रहा हूं। 2023 का मिशन पूरा करके ही दम लेंगे। गौरतलब है कि तीन साल पहले 2020 में sachin pilot ने बगावती सुर दिखाते हुए मुख्यमंत्री गहलोत के खिलाफ बगावत कर दी थी। वे अपने 18 विधायकों के साथ गुरुग्राम के मानेसर स्थित एक होटल में चले गए थे। बेनीवाल ने इसी संदर्भ में गुटबाजी को लेकर 125 सीटों से आरएलपी के जीतने की बात कही। बेनीवाल ने कहा, नागौर में मिर्धा परिवार की सियासत खत्म हो चुकी, ये परिवार ज्यादा समय तो विदेश में रहता है। ज्योति मिर्धा के बीजेपी में शामिल होने से नागौर की सियासत में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मिर्धा परिवार पाँच से छह बार हार चुका है। पहले भी चुनाव में ज्योति की जमानत जब्त हुई थी। मिर्धा परिवार ने कभी भी क्षेत्र में विकास नहीं किया। इन्होंने वो नारे दिए जिसे मारवाड़ पीछे बहुत पीछे रह गया। लोगों को याद आता है कि मिर्धा परिवार की वजह से हम लोग पिछड़ गए, बर्बाद हो गए। हर कौम इनको कोस रही है। मिर्धा परिवार अपने गांव में नहीं जीत पा रहा। अब तो लोगों ने मिर्धा सरनेम लगाना बंद कर दिया। बता दें कि कांग्रेस की पूर्व सांसद ज्योति मिर्धा ने 10 सितंबर को ही भाजपा ज्वाइन की है। बेनीवाल ने इसी मुद्दे को लेकर मिर्धा परिवार पर बयान दिया। बेनीवाल ने कहा, ज्योति के बीजेपी में जाने का एक कारण यह भी है, देश की बड़ी कंपनी इंडिया बुल्स ज्योति के ससुराल की कंपनी है। वह आज की तारीख में ईडी व सीबीआई की रडार पर है। बीजेपी के दबाव में ज्योति ने भाजपा ज्वाइन की है। ज्योति ने भाजपा नेताओं के पैर पकड़े। ज्योति के भाजपा में शामिल होने से हमारे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हम वसुंधरा से लड़े, जोधपुर में गहलोत के बेटे को हराया। बेनीवाल आज कोटा में थे। यहां पार्टी के स्थानीय कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। साथ ही बेनीवाल ने भास्कर से बातचीत में कांग्रेस भाजपा पर मिलीभगत का आरोप भी लगाया। उन्होंने कहा, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा यात्रा निकाल रहे हैं। Rajasthan के मुख्यमंत्री ashok gehlot रेवड़ियां बांट रहे हैं। hanuman beniwal छात्रों के अधिकार व न्याय के लिए सड़कों पर लड़ाई लड़ रहा है।
Hanuman beniwal युवाओं को न्याय दिलाकर ही रहेगा। उन्होंने कहा, वो छात्र राजनीति से ही छात्रों के अधिकार के लिए लड़ते रहे। बेनीवाल ने कहा कि Rajasthan में कांग्रेस बीजेपी मिली हुई है। अपराध भ्रष्टाचार बढ़ाने में दोनों पार्टियों का योगदान है। आरएलपी दोनों पार्टी के खिलाफ लंबे समय से मोर्चा खुले हुए हैं।